ठीक, तो यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, ध्यान दीजिएगा। फर्स्ट क्वेश्चन में आपको एरर ढूंढना है। आप भी अपने से प्रैक्टिस कीजिएगा, ऐसा नहीं है कि सिर्फ क्वेश्चन को, अ, देखकर ही बनाने की कोशिश कीजिए, खुद से भी ट्राई कीजिएगा। फर्स्ट क्वेश्चन है more person than, more person than one has been involve in this quarrel. ठीक है, कहने का मतलब मोर पर्सन, यहाँ पे एक वर्ड छूट गया, एस यहाँ पे था, ठीक है, more persons, more persons than one has होगा या हैव होगा यहाँ पे, ठीक है। तो कहने का मतलब सब्जेक्ट के बाद आप हमेशा एक बार चेक कीजिए कि वर्ब उसके साथ क्या है, ठीक। तो एरर में क्या-क्या गलती देखने को बनता है, सबसे पहले अगर बात करें तो हम सबसे पहले वर्ब का एरर ढूंढते हैं कि वर्ब क्या है, सही है या गलत है, ठीक। पहला चीज़ वर्ब, दूसरा चीज़ आर्टिकल है ना, आर्टिकल। तो ये कुछ व-, ऐसे जहाँ पे आपको एरर मिलते हैं, जैसे कि वर्ब से रिलेटेड आपको एरर, एरर देखने को बनेगा, आर्टिकल बेस्ड होगा आपका, ठीक, प्रीपोजिशन बेस्ड होगा। तो ये सब पहले आपको चेक कर लेना होगा एक नज़र में, ठीक। तो यहाँ पे मैंने सबसे पहले यहाँ पे चेक कीजिए, किया कि यहाँ सब्जेक्ट अगर यहाँ पे मैंने देखा कि ये प्लूरल में है, ठीक है, सब्जेक्ट यहाँ पे अगर प्लूरल में है तो साफ जाहिर है कि प्लूरल, यहाँ पे प्लूरल जो वर्ब होगा, सॉरी सब्जेक्ट होगा, उसका वर्ब क्या होगा, वर्ब भी हमेशा प्लूरल में होगा। तो एक तो चेक करने से ये चीज़ पता चल गया, और यहाँ पे हैज़ नहीं होगा बल्कि हैव होगा, ठीक। कहने का मतलब बी पार्ट में यहाँ पे एरर था। तो हम क्या करेंगे, सेंटेंस में अगर आपको सेंटेंस मिला उसमें एरर फाइंड आउट करना है तो दो तीन चीज़ पे पहले आपको फोकस करना होगा। सबसे पहले वर्ब, दूसरा आर्टिकल, तीसरा प्रीपोजिशन, ठीक। उसके बाद बाकी सब चीज़ भी आपको फोकस करना है, जैसे कि आपको नाउन, प्रोनाउन, ठीक है, और हाँ प्रोनाउन की भी सबसे ज़्यादा मिस्टेक यहाँ पे देखने को बनता है। तो बेसिक जो है वर्ब, आर्टिकल, प्रीपोजिशन और प्रोनाउन का सबसे ज़्यादा एरर देखने को मिलता है। फिर उसके बाद और भी चीज़ें हैं जहाँ पे आप देखेंगे, जैसे कंडीशनल सेंटेंस के आधार पे भी होता है आपका, कंजंक्शन बेस्ड होते हैं। तो बेसिक आपको चेक करना होगा, सब्जेक्ट पहले देखें, प्लूरल है तो वर्ब प्लूरल होगा, सब्जेक्ट सिंगुलर है तो वर्ब भी आपका सिंगुलर होगा। इस तरह से आपको देखना पड़ेगा। चलिए, तो यहाँ पे हो गया। नेक्स्ट अब आते हैं क्वेश्चन। तो एक तो यहाँ पे एक चीज़ मैंने आपको बता दिया कि भाई मोर पर्सन था, यहाँ पे एस छूटा हुआ था, ठीक है, एस यहाँ पे छूट गया था तो ये टाइप करते हुए। तो इसका एक स्ट्रक्चर है जिसको आप नोट कर लीजिएगा फर्स्ट क्वेश्चन का। इसको कैसे लिखेंगे हम लोग, more plus plural noun, plural noun plus than one plus plural verb, ठीक।
More plus plural noun plus than verb रहे तो क्या होगा, प्लूरल वर्ब होगा, ठीक, यहाँ पे प्लूरल वर्ब होगा, ठीक, तो हैव होगा। तो स्ट्रक्चर आप इसे नोट कर लीजिएगा कहीं पे या स्क्रीनशॉट लेके रख लीजिए, काफ़ी हेल्पफुल होने हैं। चलिए पहला क्वेश्चन और पहला रूल कंप्लीट, ठीक है, first question first rule complete. Second question में आते हैं, I met the two girls whom I believe are twin sister. अब यहाँ पे किस पार्ट में एरर है, तो यहाँ पे जब भी कनेक्टिविटी की बात आती है, जहाँ पे कंजंक्शन होता है, जहाँ पे रिलेटिव प्रोनाउन होता है, वहाँ पे आपको एक नज़र डालना होगा, एक नज़र डालना होगा कि यही यही वो की पॉइंट हो सकता है जहाँ पे एरर हो सकता है। तो चलिए यहाँ पे देखते हैं, यहाँ जो सेकंड सेंटेंस है, I met the two girls, ठीक है, मेट यहाँ पे वर्ब है और ये क्या है आपका, आई क्या है, सब्जेक्ट है, मेट क्या है, वर्ब है, आई क्या है, सब्जेक्ट है। तो वर्ब के लिए तो सब्जेक्ट यहाँ पे मिल गया, ठीक, I met the two girls, तो यहाँ पे ऑब्जेक्ट ये तो है, ओके। अब यहाँ पे आते कि देखिएगा यहाँ पे आई क्या है, सब्जेक्ट है, और वर्ब क्या है यहाँ पे, बिलीव क्या है, वर्ब है, तो वर्ब के लिए सब्जेक्ट है, ठीक। तो कहने का मतलब यहाँ पे है कुल मिलाकर are twin sister, are twin sister का सब्जेक्ट कहाँ है, यहाँ पे सब्जेक्ट नहीं पता है। जब ऐसे कंडीशन में सभी का सब, सभी वर्ब का जो सब्जेक्ट उसके आगे हो और कोई एक मिसिंग हो, एक कोई मिसिंग हो, तो यहाँ पे हुम काट कर यहाँ पे क्या लिखना होगा, हु लगाना होगा, ठीक है, हु लगाना होगा, ध्यान रखिएगा। तो इसका एक और स्ट्रक्चर आप नोट कर लीजिएगा जो अभी मैं आपको बताने वाला हूँ। I made the two girls, whom नहीं होगा बल्कि who I believe are twin sisters, ध्यान रखिएगा। अब आइए इसका मैं आपको आ, कुछ रूल बता देता हूँ। तो देखिए मैंने आपको क्या बताया कि हमेशा आपको दो तीन चीज़ पे ध्यान रखना होता है। तो यहाँ पे आपको मैंने बताया कि रिलेटिव प्रोनाउन से रिलेटेड कुछ एरर हो सकते हैं। तो इसका एक मैं तरीका मैं सिखा देता हूँ यहाँ पे कि अगर हु रहे तो ठीक है, हु रहे तब क्या होगा, हु वाले कंडीशन में हु के साथ क्या होगा, ध्यान रखिएगा। हु रहे तो उसके साथ वर्ब होगा, लेकिन हुम रहे तो, हुम रहे तो क्या होगा भाई, यहाँ पे ध्यान रखिएगा, हुम रहे तो सब्जेक्ट और फिर वर्ब। कहने का मतलब कि हु के बाद हमेशा वर्ब आएगा और हुम के बाद सब्जेक्ट, तब वर्ब आएगा, ठीक, यहाँ पे ध्यान रखिएगा, हुम सब्जेक्ट वर्ब और हु के साथ वर्ब होगा। चलिए यहाँ पे आपको इतना बात तो समझ में आ गया होगा, ठीक। तो अब आगे बढ़ेंगे सवाल पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, he enter into his new house last Sunday. अब देखिए ही इंटर इनटू, इंटर भी, इंटर मीन्स प्रवेश करना, इंटू का मतलब भी उसी में होता है, प्रवेश करने के सेंस में होता है, अंदर के सेंस में होता है। यहाँ पे एक साथ इंटर इंटू नहीं होगा, यहाँ पे इंटू आपको काटना होगा, सुपरफ्लुअस है यहाँ पे। He entered new house, he enter his new house last Sunday, ठीक, यहाँ तक आपको यहाँ पे बी पार्ट में एरर है। तो पहला जो सेंटेंस था किस पार्ट में एरर था, बी पार्ट में एरर था। यहाँ पे हैव होता, हैज के बदला सेकंड वाले पार्ट में भी आपका बी पार्ट में एरर था, यहाँ पे हु होता, हुम नहीं होता। और थर्ड पार्ट में आपका जो है एरर क्या है, he enter his new house last Sunday. Clear. चलिए आगे बढ़ेंगे सवाल पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि even many people carry an infection without showing its symptoms. चलिए मेनी पीपुल, मेनी पीपुल, ठीक है, many people carry an infection, कहने का मतलब many people carry an infection without showing its symptoms. तो यहाँ पे इवन क्या कर रहा है भाई, इवन का कोई मतलब नहीं बनता, यहाँ पे काट दीजिए, इवन का कोई मतलब नहीं बनता, many people carry an infection without showing its symptoms. चलिए यहाँ तक तो हो गया। तो इस जो फोर्थ वाले क्वेश्चन में कोई खास इसमें कोई रूल्स नहीं थे, कोई यहाँ पे ये तीनों जो क्वेश्चन थे आपके रूल बेस्ड थे, ठीक है। फर्स्ट में आपने सीखा रूल, सेकंड में भी सीखा, थर्ड में भी सीखा, लेकिन फोर्थ में रूल नहीं। यहाँ पे इवन कह सकते हैं कि यहाँ पे बेकार यहाँ पे वर्ड यूज़ किया गया है, यहाँ पे कोई मतलब नहीं बनता है यहाँ पे यूज़ करने का, तो बस many people carry an infection without showing its symptoms. चलिए आगे बढ़ेंगे सवाल पे। नेक्स्ट जो सवाल यहाँ पे है वो क्या है, देखिए, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो है ये आपका रूल बेस्ड है, ठीक, ये आपका रूल बेस्ड है और ये क्वेश्चन, क्वेश्चन टैग का रूल है, क्वेश्चन टैग का रूल यहाँ पे बेस्ड है। तो ध्यान रखिएगा, सेंटेंस, अगर सेंटेंस ठीक पॉजिटिव में रहे, अगर सेंटेंस पॉजिटिव में रहे तो क्वेश्चन टैग जो बनता है क्या, निगेटिव में। अगर सेंटेंस निगेटिव में हो तो क्वेश्चन टैग क्या बनता है, पॉजिटिव में। ये चीज़ ध्यान रखिएगा, क्वेश्चन टैग का ये रूल है। सेंटेंस जो होता है पॉजिटिव में हो तो क्वेश्चन टैग निगेटिव में, अगर सेंटेंस निगेटिव में तो क्वेश्चन टैग पॉजिटिव में। देखिए यहाँ पे they will be coming to attend the farewell party isn't it, तो ये वाला पार्ट आपका एरर है, ठीक, सी वाले पार्ट में एरर है, यहाँ पे इजंट नहीं होगा बल्कि क्या होगा, वोंट, वोंट दे होगा, ठीक, वोंट दे होगा, ध्यान रखिएगा। तो कहने का मतलब विल का यहाँ पे जो नेगेटिव बनेगा वोंट होगा और यहाँ पे जो सब्जेक्ट दे है वो दे रहेगा। अगर यहाँ पे सब्जेक्ट जो दे के जगह पर अगर आपका यहाँ पे कोई नाउन होता, जैसे कि राम होता तो राम के लिए ही होता, अगर सीता होती तो सीता के लिए वहाँ पे हर होता लास्ट में, ठीक। तो इस तरह से हम लोग करते हैं। यहाँ पे जो पॉजिटिव सेंटेंस है they will be coming to attend the farewell party, तो पॉजिटिव सेंटेंस है, लेकिन क्वेश्चन टैग क्या बनेगा, नेगेटिव में, तो इजंट नहीं होता, इजंट की जगह पे यहाँ पे विल का जो नेगेटिव बनेगा वोंट होगा और दे का दे ही रहेगा। चलिए ठीक, आगे बढ़ेंगे सवाल पे। क्या, no sooner had he entered the room dash the lights went out and everyone started talking. अब आपको मैंने बताया था नो सुनर के साथ, नो सुनर के साथ जो कंजंक्शन होता है वो क्या होता है भाई, नो सुनर के साथ कंजंक्शन then होता है। अब यहाँ पे देखिए ऑप्शन में आपका then है क्या, बट है, एंड है, then है, ठीक है, then है तो यहाँ पे कह सकते हैं कि सी नंबर आपका आंसर होगा then. Clear. एक सेकेंड में नो सुनर के साथ हम क्या बताया है मैंने, तो कह सकते हैं कि नो सुनर के साथ क्या हम लोग लगाते हैं, नो सुनर के साथ क्या लगता है, दैन लगता है। तो इस हिसाब से आपका सी ऑप्शन सही होगा। बात है नेक्स्ट क्वेश्चन में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि my mother is so poor. देखिए ये भी आपका रूल के आधार पे सो के साथ हम लोग क्या लगाते हैं, सो डॉट डॉट that, ठीक है, कंजंक्शन that, सो के साथ दैट का कनेक्शन होता है, कंजंक्शन इसके साथ यूज होता है। तो my mother is so poor के बाद देखिए एक ही यहाँ पे सेंटेंस है, बी वाला पार्ट में आपका दैट लगा हुआ है, तो आंसर जो होगा बी आपका आंसर होगा, है ना, बी आंसर होगा, that she can not buy food for us. Next question पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि, uh, the inspector of excise has to conduct regular checks and dash to visit the unit at least once a day. अब देखिए यहाँ पे क्या होगा, एंड के पहले यहाँ पे आप देख रहे हैं चेक्स क्या है, यहाँ पे, अ, एक तो यहाँ पे प्लूरल में है, ठीक, दूसरा यहाँ पे आपका पास्ट में, बल्कि यहाँ पे सिंपल सेंटेंस में क्या सकते हैं प्रेजेंट में है। तो प्रेजेंट में होने के लिए ना तो, अ, ईडी वाला होगा, मीन्स कि पास्ट वाला तो बिल्कुल नहीं होगा। एंड के पहले यहाँ पे पास्ट, अ, प्रेजेंट इंडेफिनिट की बात की तो यहाँ पे इज रिक्वायरिंग नहीं होगा, इज रिक्वायर्ड तो बिल्कुल नहीं होगा, आंसर जो होगा रिक्वायर्ड्स होगा, ठीक है। एंड के पहले अगर यहाँ पे क्या है चेक्स है, यहाँ पे प्लूरल है तो इसके बाद भी प्लूरल होगा, ठीक है। और यहाँ पे प्रेजेंट इंडेफिनिट में है, ठीक, तो ये भी प्रेजेंट इंडेफिनिट में ही होगा, ठीक। चलिए देखिए, तो unless you work hard, unless you very work hard, unless के देखिए अनलेस क्या है यहाँ पे, ये अनकंडीशनल, यहाँ पे सॉरी अनकंडीशनल की बात नहीं की गई, यहाँ पे अनलेस की बात की गई है। ये क्या है आपका कंडीशनल, कंडीशनल क्लॉज है ना, ये कंडीशनल क्लॉज है। और कंडीशनल क्लॉज अगर प्रेजेंट में हो, ठीक, प्रेजेंट में हो, अगर कंडीशनल क्लॉज प्रेजेंट इंडेफिनिट में हो तो ध्यान रखिएगा जो इसका आन, जो सेकंड क्लॉज होगा, ठीक है, कंडीशनल क्लॉज है तो मेन क्लॉज क्या होगा भाई, मेन क्लॉज जो होगा आपका वो होगा आपका फ्यूचर में, ठीक है, फ्यूचर इंडेफिनिट में, ठीक। तो फ्यूचर इंडेफिनिट में एक ही सेंटेंस यहाँ पे दिखता है, वो है A number option, A number option A यहाँ पे आंसर होगा। ध्यान रखिएगा ऐसे सेंटेंस में अनलेस you work hard अगर आपको दिखेगा कंडीशनल क्लॉज अगर आपका प्रेजेंट इंडेफिनिट में है तो मेन क्लॉज आपका जो होगा फ्यूचर में होगा, क्लियर। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर टेन में क्या है, when I saw him through the window. अब देखिए ये भी पास्ट का दो घटना है, एक घटेगा तो दूसरा उसके बाद घटेगा, एक घटना होने के बाद दूसरा घटना घटेगा। ऐसे सेंटेंस में अगर देखिए कंडीशनल, जो कंडीशनल सेंटेंस होता है यहाँ पे कंडीशनल क्लॉज होते हैं, अगर वो वो तो पास्ट में होगा ही होगा, अगर वो पास्ट में होगा तो उसके बाद जो सेंटेंस होगा, मेन क्लॉज भी होगा, वो भी आपका क्या होगा, पास्ट में ही होगा, ठीक है। पास्ट में तो बी नंबर ऑप्शन होगा। पास्ट की दो घटना सुन लीजिएगा, पास्ट की दो घटना एक होने के बाद अगर दूसरा होता है, एक होने के बाद अगर दूसरा होता है तो कंडीशनल क्लॉज जो होते हैं जो वो तो आपका पास्ट इंडेफिनिट में होगा, साथ ही साथ जो मेन क्लॉज होगा वो भी आपका पास्ट में ही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, seeing that the child was ill the dash क्या होगा। अब देखिए, अब चाइल्ड की बात की गई, चाइल्ड इल है तो क्या होगा भाई, mother sent for the doctor ना, mother sent for the doctor, doctor was sent for क्यों भाई, windows of the room were closed क्यों कर दिया जाएगा, bottle of medicine was found empty, ऐसा तो कुछ होगा नहीं, ऑप्शन नंबर सी होगा आंसर, ठीक। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में। देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में आपका प्रीपोजिशन बेस्ड है। मैंने आपको पहले भी बताया था, अगर आपका कुछ चीज़ जैसे कि अभी मैंने आपको की पॉइंट बताया था कि वर्ब होना चाहिए, वर्ब का अगर आपका कमांड अच्छा है, ठीक, वर्ब हो गया, प्रीपोजिशन आपके अच्छे अच्छा है, तो कहीं ना कहीं आप इस चीज़ पे आप कमांड कर लेते हो तो बिल्कुल आप एक नज़र में आंसर को क्लियर कर, कर सकते हो, उसको आप क्लिक कर सकते हो। देखो कॉन्ग्रेचुलेसन के साथ जो होता है प्रीपोजिशन क्या होता है, ऑन होता है। बस एक नज़र में मैंने देखा, I congratulate you on your success, clear हो गया यहाँ पे। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हाँ, क्वेश्चन नंबर थर्टीन भी आपका रूल है, इसमें एक खास रूल क्या है ध्यान रखिएगा, इट इज़ नो यूज़, ठीक है, इट इज़ नो यूज़ के बाद इसके बाद जो वर्ब आएगा ना, इसके बाद जो वर्ब आएगा वो कैसा होगा, ये वर्ब हमेशा we four में होगा। वर्ब कैसा होगा हमेशा, ये वाला हमेशा we four में होगा, या फिर हम कह सकते हैं कि जेरंड होगा, ठीक। तो कहने का मतलब it is no use, it is no use के बाद मैंने क्या बताया कि वर्ब क्या होगा भाई, we four में होगा या जेरंड में होगा, we four में होगा या जेरंड में होगा। तो we four में देखिए I N G होना चाहिए, I N G वाला एक ही वर्ड है, asking a, asking him, answer A हो गया। एक नज़र में मैंने बताया इट इज़ नो यूज के बाद वर्ब क्या होगा, we four होगा, आंसर एक बार में क्लिक हो गया और आंसर आपका हंड्रेड परसेंट सही हो जाएगा। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, ये भी आपका रूल बेस्ड है, ठीक। रूल बेस्ड क्या है यहाँ पे आपको नोट करना होगा। देखिए इसका रूल ये है कि the comparative, the comparative plus subject plus V one, then the comparative, comparative plus subject plus V one. तो कुल मिला के यहाँ पे आपको बात समझना होगा। यहाँ पे देख लीजिए the comparative, the higher you go the more difficult, the higher you go the more difficult it क्या होगा, we one होगा। तो यहाँ पे आंसर जो होगा बिकम्स होगा, ठीक, ए नंबर ऑप्शन होगा। चूंकि यहाँ पे देखिए गो भी आपका we one है तो यहाँ पे ये भी we one होगा। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, everyone wants to dash for once, everyone, everyone के साथ यहाँ पे जो होगा, यहाँ पे ये सेंटेंस आपका पैसिव फॉर्म में होगा, ठीक, पैसिव फॉर्म में होगा। यहाँ पे टू है तो two plus V, two plus B plus V three, तो यहाँ पे two plus B plus V three यहाँ पे एक ही में है आपका be admired. Everyone wants to be admired for one's achievement, कोई अचीवमेंट के लिए किसी को सराहा गया, ठीक है। Everyone wants to Be admired for one's achievement, सभी को उनके अचीवमेंट के लिए सराहा गया, ठीक है। यहाँ तो क्लियर हो गया। अब आइए क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन से ट्वेंटी में क्या है आपका, यहाँ पे जो है साइनो है, साइनोनिम्स मीन्स की बेस्ट एक्सप्रेस जो कि सेम मीनिंग देने वाला है। अब यहाँ पे क्वेश्चन आपको दिखेगा डियर, डियर से रिलेटेड यहाँ पे चार ऑप्शन मिलेंगे, यंग, कॉस्टली, क्लोज, ड्यू। आप क्या टिक करोगे, ठीक, आप यहाँ पे क्या करोगे, तो डियर का यहाँ पे जो होगा, यहाँ पे डियर से ये नहीं होता कि यंग होगा, क्लोज तो बिल्कुल नहीं होगा, ड्यू नहीं होगा, बल्कि यहाँ पे कॉस्टली होगा। डियर का मतलब कॉस्टली, भाई कोई डियर है कोई प्यारा है तो बहुत कॉस्टली भी तो होता है ना उसके हिसाब से। अब आते हैं question number seventeen, minimum. Minimum का मतलब यहाँ पे होगा लोएस्ट, मिनिमम का मतलब होगा यहाँ पे लोएस्ट, ध्यान रखिएगा। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर एटीन, एटीन में क्या डेलीगेट, डेलीगेट क्या है, प्रतिनिधित्व दल। अगर जैसे कि जैसे पीएम अगर कोई दौरे पे गए हैं दूसरे कंट्री में तो उनके साथ प्रतिनिधित्व एक डेलीगेट जाता है, उसे कहते हैं रिप्रेजेंटेटिव। आंसर जो होगा यहाँ पे बी नंबर ऑप्शन होगा, क्लियर। चलिए अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, इंडस्ट्रियस। इंडस्ट्रियस का मतलब ही होता है मेहनती, मेहनती तो यहाँ पे मेहनती का जो होगा आंसर आपका हार्ड वर्किंग होगा, सी नंबर ऑप्शन, क्लियर। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, ट्वेंटी में क्या है कॉलोसस। कॉलोसस का मतलब होता है बहुत विशाल, बहुत विशाल या बहुत बड़ा, ठीक। तो इसका क्या होगा आंसर भाई, तो यहाँ पे जो होगा ह्यूज होगा इसका आंसर। चलिए अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अब यहाँ पे ऑपोजिट वर्ड है, ऑपोजिट वर्ड में क्या है फ्लेक्सिबल। फ्लेक्सिबल का मतलब होता है क्या भाई, मुलायम जो आसानी से मुड़ जाए। रिजिड का मतलब होगा कठोर, रिजिड का मतलब इसका अपोजिट क्या होगा कठोर, और फ्लेक्सिबल का मतलब होगा मुलायम, ठीक। चलिए आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, सुपरफिशियल। सुपरफिशियल का मतलब होता है क्या भाई, छिछला, है ना, छिछला कह सकते हैं या कम गहरा, कम गहरा। तो इसका उल्टा क्या होगा भाई, डीप। डीप मतलब होता है गहरा। ओपेक का अपोजिट क्या होगा, ओपेक का ट्रांसपेरेंट होगा। ओपेक का मतलब जो कि ट्रांसपेरेंट जो कि पारदर्शी जिसको कहते हैं, पारदर्शी जो आर पार दिख जाए, और ओपेक का मतलब अपारदर्शी, ठीक, जिसे आर पार कोई वस्तु ना देखा जा सके, ठीक। जैसे लकड़ी के आर पार आप कुछ नहीं देख सकते, लेकिन मिरर के आर पार आप देख सकते हैं। आते हैं कॉन्फिडेंस। कॉन्फिडेंस का अपोजिट क्या होगा, कॉन्फिडेंस का मतलब आत्मविश्वास से भरा होता है, तो यहाँ पे जो आंसर होगा डिफिडेंस होगा, मीन्स कि आत्मविश्वास में कमी, आत्मविश्वास, आत्मविश्वास में कमी इसको कहते हैं, इसका मतलब होता है, ठीक। और कॉन्फिडेंस का मतलब सभी को पता है भाई कि विश्वास से भरा हुआ। तो एक क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव में आते हैं इंसैनिटी का जो होगा अपोजिट होगा सैनिटी। इंसैनिटी का मतलब होता है कि पागलपन, और सैनिटी का मतलब समझदार, ठीक, पागलपन होता है और इसका मतलब समझदार।
क्लियर। चलिए अब आते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स से थर्टी में क्या है भाई, इडियम फ्रेज। काफ़ी इंपॉर्टेंट ये सेक्शन है और कई बार Exam में आपको आते ही आते हैं, और अगर यहाँ से अगर आप अच्छे स्कोर करते हैं तो आपका जरूर स्कोर अच्छा आएगा। ट्वेंटी सिक्स में क्या है, his promotion is on the card. अब ये प्रमोशन की बात की गई, यहाँ पे पॉजिटिव की बात की गई, तो ज़रूर यहाँ पे क्या होगा भाई, अच्छे की बात होगी। तो प्रमोशन क्या होगा, अगर उसके कार्ड पर, कार्ड पर अगर, अगर प्रमोशन की बात कर दी गई तो मान के चलो कि भाई उसका प्रमोशन पक्का होने वाला है, मीन्स कि सर्टेन, ठीक है, ए नंबर ऑप्शन होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि, अ, she rejected his proposal of marriage point blank. Point blank का मतलब कि भाई उसका प्रपोजल आया और उसका मतलब पॉइंट ब्लैंक मतलब डायरेक्टली, ठीक है, उसका मतलब होगा डायरेक्टली मीन्स कि उसका प्रपोजल जब आया, she rejected his proposal of marriage point blank means कि डायरेक्टली उसने रिजेक्ट कर दिया। यहाँ पे नेगेटिव सेंस की बात हुई, हुई थी और यहाँ पे बात की गई पॉइंट ब्लैंक। पॉइंट ब्लैंक का मतलब क्या, डायरेक्टली, ठीक। ट्वेंटी एट में आते हैं, he, uh, have you given up the idea of accepting the new assignment. Give up का मतलब होता है त्याग देना, है ना, गिव अप का मतलब होता है त्याग देना। आंसर जो होगा ट्वेंटी एट का वो होगा आपका बी नंबर ऑप्शन होगा, ठीक, बी नंबर ऑप्शन होगा। एबेंडेड का मतलब वही होता है छोड़ देना या त्याग देना, छोड़ देना, छोड़ देना या त्याग देना, या त्याग देना, ठीक। चलिए अब आते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन पे देखते हैं। Caesar was done to death by conspirator. अब यहाँ पे डन टू डेथ का मतलब होगा यहाँ पे मर्डर, ठीक है, डन टू डेथ का मतलब होगा यहाँ पे मर्डर। तो Caesar was murdered by the conspirator. देखिए कॉन्स्पिरेसी के माध्यम से कोई षड्यंत्र करके कोई किसी पर क्या करता है भाई, मर्डर करता है, और यहाँ पे आंसर होगा मर्डर्ड। और लास्ट क्वेश्चन इस वीडियो का देखते हैं। तो यहाँ लास्ट क्वेश्चन में क्या कि if you rub him the wrong way he is bound to react. Rub him wrong way का मतलब होगा annoy him, rub him wrong way. अब।